आज मैं बनाऊँगी पनीर पराठा, जिसमें मैंने बहुत सारी सब्ज़ियाँ ऐड की हैं। ये बहुत ही हेल्दी भी है और आप इसे बहुत ही आसानी से सुबह सुबह बच्चों के लंच में डाल सकते हैं, सुबह के नाश्ते में या फिर रात के डिनर में भी बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम गेहूँ का आटा लेंगे और इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेंगे। आटे का कोई मेज़रमेंट नहीं है, आप अपने ज़रूरत के अनुसार आटा ले सकते हैं। अब नमक को और आटे को हम इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी डालकर बिल्कुल सॉफ्ट आटा जैसे रोटी के लिए गूंदते हैं उस तरह का आटा हम गूंदेंगे। इसमें मोयन की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है ये पराठा। हमारा आटा गूंद गया है। अब दूसरी तरफ हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच घी लिया है, आप तेल भी ले सकते हैं। इसके बाद घी में हम डालेंगे आधे चम्मच जीरा, उसे चटकने देंगे। उसके बाद एक छोटे प्याज को मैंने चॉप्ड करके डाल लिया है। फिर एक आधी गोभी ली है, उसे भी चॉप करके मैंने डाल दिया है। गोभी को मैंने अच्छे से बॉईल करके इसे साफ़ कर लिया था। सब सारी सब्जियों को हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे, इन्हें पकाना नहीं है। ग्रेटेड गाजर लिया है मैंने, कैप्सिकम एक लिया है, उसे भी चॉप करके डाल देंगे और सबको हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। दो से तीन हरी मिर्च डाली है मैंने। अब इसमें डालेंगे ब्लैक सॉल्ट, लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, ये मेरा घर का बना हुआ पनीर है। इसे क्रश करके मैं इसे में मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग हमारी तैयार है। अभी तक हमने नमक नहीं डाला था। नमक इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार। नमक हमने पहले भी ब्लैक सॉल्ट डाला है तो कम ही डालें। इसके बाद गैस को ऑफ करके इसमें डालेंगे हरा धनिया, उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग हमारी बनकर तैयार है। अब हम आटे की एक लोई लेंगे और इस तरह से इसे दोनों हाथों से हाथों से गड्ढा करते हुए एक कटोरी बना लेंगे। जैसे पराठों की स्टफिंग होती है उसी तरह से करेंगे। हमारी स्टफिंग इसमें डालेंगे और इस तरह से दबाते हुए इसे अच्छे से इसे बंद करेंगे। इस पराठे की स्टफिंग आप रात में बनाकर रख सकते हैं और सुबह बच्चों के लंच में आप बनाकर बहुत आसानी से दे सकते हैं। और इसमें पनीर है और बहुत सारा वेजिटेबल है तो बहुत बच्चों के लिए बहुत हेल्दी भी है और बच्चे इसे बहुत मन से खाते भी हैं। हमारी स्टफिंग भरकर तैयार है। अब इसे इस तरह से फ्लैट शेप दे देंगे, इससे हमारी जो स्टफिंग है एक तरफ नहीं फैलेगी।
हर तरफ़ एक सार होकर फैलेगी। अब इसे हल्के हाथों से बेलेंगे, बहुत ज़्यादा दबा कर नहीं बेलेंगे। हमारा पराठा बिल बिलकर तैयार है। अब गरम तवे पर हम इसे डाल देंगे। एक साइड से हमारा पराठा सिक गया है, अब इसे पलट लेंगे। दूसरे साइड से भी हमारा पराठा सिक गया है, अब एक फिर से पलट लेंगे। अब इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे, या फिर आप इसे घी में बनाना चाहें तो घी भी डाल सकते हैं, बटर में बनाना चाहें बटर भी डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से दोनों साइड क्रिस्प होने तक इसे सेकेंगे। देखिए हमारा पराठा बहुत ही अच्छे से सिक रहा है। पराठा हमारा बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें।